नमस्कार, आप सभी का मैं फिर एक बार स्वागत करता हूं मेरे साथ आपके अपने इस चैनल में जिसका नाम है Speak Music. तो आज हम चर्चा करेंगे एक नए राग की और उस राग का नाम है राग झिंझोटी। तो चलिए आज बात करते हैं राग झिंझोटी के परिचय की। तो हर बार की तरह आप देख सकते हैं पेज आपके सामने है और उस पेज में सबसे ऊपर लिखे हैं आरोह, अवरोह और पकड़। इस राग झिंझोटी के आरोह अवरोह की बात करें तो दो तरह के आरोह अवरोह मैंने यहां पर लिखे हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि प्रचार में राग झिंझोटी का जो चलन है, जो तरीका है, वो थोड़ा सा अलग है और शास्त्रीय रूप में जो राग झिंझोटी का जो परिचय है वो थोड़ा सा अलग है या थोड़ा सा अलग ढंग से दिखाई देता है। आइए बात करते हैं कि ऐसा क्यों है। पहला जो आरोह अवरोह लिखा है वो है सा रे गा म प ध नि सा, सा नि ध प म ग रे सा, यानी सम्पूर्ण जाति। आरोह में भी सात स्वर, अवरोह में भी सात स्वर। और इस प्रकार से ये बात प्रूव हो जाती है कि जब भी आपको एग्जाम में लिखने को आए राग झिंझोटी का परिचय क्या है, तो लिखने वाले एग्जाम में ध्यान दीजिएगा, लिखने वाले एग्जाम में, not practical exam में, तो लिखने वाले एग्जाम में आपने हमेशा हर परीक्षा में यही लिखना है, राग झिंझोटी की जो जाति है वो सम्पूर्ण सम्पूर्ण है, उसमें किसी भी तरह का कोई भी स्वर जो है वो वर्जित नहीं है। लेकिन जब आप प्रैक्टिकल इस राग को देखते हैं तो हम पाते हैं कि राग झिंझोटी का जो चलन है गाते हुए व्यवहार में, प्रैक्टिकल में, वो औडव सम्पूर्ण जाति को लेकर के चलता है और इसलिए ये दो मत हैं और इसलिए इन दो मतों से मैंने यहाँ पर जो है आरोह और अवरोह दिया है। दूसरा जो आरोह अवरोह है वो है सारे म प ध सा, रे नी ध प म ग रे ग सा। तो ये वाला जो आरोह अवरोह है ये अधिकतर प्रचार में इसी तरह से चलते हैं, क्योंकि राग झिंझोटी के बारे में ऐसा कहा जाता है कि इसका जो आरोह है उसके आरोह में जो गंधार स्वर है और जो निषाद स्वर है उनकी जो मात्रा है वो अल्प रूप में रहती है, यानी राग झिंझोटी के आरोह में गंधार और निषाद जो है बहुत अल्प रूप में प्रयोग किए जाते हैं और कुछ विद्वान लेते ही नहीं है, सारे म प ध सा करके ही जाते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर ये आरोह और अवरोह जो है वो दो तरीके से मैंने दिए हैं और पकड़ दोनों की सेम है। आइए अगले पॉइंट पे बढ़ते हैं। हर बार की तरह इसका भी थाट देखते हैं और इसके थाट की बात करें तो ये खमाज थाट का राग है। इसकी जाति सम्पूर्ण सम्पूर्ण है। जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि बहुत से ऐसे राग हैं हिंदुस्तानी संगीत में जिनकी जातियों को लेकर के भी थोड़ा डिफरेंस होता है। फिर एक बार क्लियर करना चाहूंगा डियर स्टूडेंट्स कि किसी भी एग्जाम में लिखने को आएगा तो लिखने वाले एग्जाम में आप जाति सम्पूर्ण सम्पूर्ण ही लिखेंगे, ये आपको क्लियर होना चाहिए। लेकिन प्रैक्टिकल में जो उसका चलन है, गाते हुए जो हम उसका तरीका है राग झिंझोटी का, वो औडव सम्पूर्ण जाति वाला है। ठीक है, I hope it is clear. वादी स्वर इसका गंधार है, संवादी स्वर इसका धैवत है, यानी ग और ध वादी संवादी है। और गायन समय की बात करें तो जाहिर सी बात है कि खमाज थाट का राग है और खमाज थाट के सभी राग ज्यादातर रात्रि के द्वितीय प्रहर में गाए जाते हैं, रात्रि के दूसरे प्रहर में गाए जाते हैं। तो यहाँ भी रात्रि के द्वितीय प्रहर में गाए जाने के कारण इसका थाट खमाज है और खमाज के कारण इसका गायन समय रात्रि का द्वितीय प्रहर है। घड़ी के हिसाब से अगर बात करें तो रात्रि का द्वितीय प्रहर यानी रात के नौ बजे से रात के बारह बजे तक तीन घंटे का समय। इसके मूड की बात करते हैं तो ये भक्ति रस प्रधान राग है, इसमें भक्ति रस दिखाई देता है, करुण रस झलकता है, वियोग श्रृंगार रस यानी किसी से जुदाई हो जाने का भाव और रूठने मनाने का भाव इस राग में हमें दिखाई देता है। स्वर विस्तार की बात करें तो इस राग का जब भी स्वर विस्तार किया जाता है वो मंद्र और मध्य सप्तक में ही किया जाता है, बल्कि मैं तो ये भी कहूंगा कि ये राग जो है मंद्र सप्तक में बहुत अच्छा खिलता है और उसके साथ साथ मध्य सप्तक इसको बहुत अच्छे से सपोर्ट करता है। ग्रह स्वर की बात करते हैं। ग्रह स्वर यानी जिस स्वर से आरोह शुरू होता है, तो सा वो स्वर है जिस स्वर से राग झिंझोटी का गायन वादन शुरू होता है। वर्जित स्वर की बात करते हैं। राग झिंझोटी में यदि हम इसके संपूर्ण सम्पूर्ण जाति के हिसाब से देखें, जो कि शास्त्रीय रूप में राग झिंझोटी का वर्णन है, तो उस हिसाब से इसमें कोई भी स्वर वर्जित नहीं है। और यदि हम प्रचार में चलन के अनुसार देखें तो इसमें आरोह में गंधार और निषाद वर्जित तो नहीं है, लेकिन वर्जित की ही तरह है, यानी कि बहुत ही अल्प प्रयोग है उनका, तो इसलिए आप वर्जित मान सकते हैं कि इसके आरोह में चलन के अनुसार ग और नी का अति अल्प प्रयोग होने के कारण या अल्प प्रयोग होने के कारण ये जो है वर्जित की ही स्थिति में है। आरोह अवरोह के चलन की बात करते हैं तो आरोह और अवरोह की जो चाल है वो सीधी है, सपाट है, इसमें किसी भी तरह की वक्रता नहीं है। तानपुरा मिलान की बात करते हैं तो राग झिंझोटी में भी पंचम स्वर जो है बड़ा प्रमुख स्वर है, इसलिए पंचम स्वर पे ही तानपुरा मिलाया जाता है। स्वरों के प्रयोग की बात करते हैं। राग झिंझोटी में निषाद कोमल है जो कि खमाज थाट की पहचान है और बाकी के स्वर शुद्ध हैं, इसलिए राग झिंझोटी जो है खमाज थाट और खमाज अंग का राग होने के कारण निषाद कोमल लेता है और बाकी स्वर शुद्ध होते हैं। इसके संप्रकृत रागों की बात करें यानी इसके आसपास के मिलते हुए रागों की बात करें तो वो दो ही राग हैं, एक है खमाज और एक है गारा। तो सबसे ज्यादा जो नजदीक इसके राग है वो है राग खमाज। न्यास के स्वर, राग झिंझोटी में न्यास के स्वर हैं सा, ग, प और ध। आइए इसकी बात करते हैं रागांग स्वर संगतियों की। तो राग जो झिंझोटी है वो खमाज थाट से भी आया है और खमाज अंग का भी राग है, यानी खमाज अंग का क्या अर्थ है यहाँ पर? खमाज अंग यानी खमाज अंग की स्वर संगतियां। तो खमाज अंग की स्वर संगतियां यहाँ पर देखने को मिलती हैं और कौन-कौन सी स्वर संगतियां हैं वो आप देख सकते हैं। नंबर एक, कोमल नी से शुरू होने वाली नी ध प म ग, पहली स्वर संगति ये जो हमें दिखाई देती है राग झिंझोटी के अंदर, वो खमाज अंग की स्वर संगति है। दूसरे नंबर पे तार सप्तक के ऋषभ से आती है रे कोमल नी ध प, जैसा कि आप पढ़ सकते हैं ये स्वर संगति भी खमाज अंग की मानी जाती है जो कि राग झिंझोटी में दिखाई देती है। और तीसरे नंबर पे सा नी ध प म ग, जो कि एक सपाट चलन की संगति है जो खमाज अंग की संगति है, राग झिंझोटी में दिखाई देती है।
आई होप अब आपको समझ में आ गया होगा। आगे हम बात करते हैं राग के प्रयोग क्षेत्र की। तो मुख्य रूप से ये जो है ठुमरी गायकी वाला राग है, इसीलिए इसमें ठुमरी गायकी ही ज्यादा गाई जाती है, लेकिन इसमें छोटे ख्याल भी होते हैं। बहुत से फिल्मी गीत इस राग में आपको मिलेंगे, गजलें मिलेंगी और भजन आपको देखने को मिलेंगे। आइए अब बात करते हैं इस राग में अलंकारों के प्रयोग की, यानी ऑर्नामेंट्स, ऐसी कौन सी खूबसूरत चीजें हैं, एलिमेंट्स हैं जिससे ये राग सुंदर बनता है। तो इस राग में मींड का प्रयोग किया जाता है। आने वाले अगले लेसन्स में जब मैं आपको विस्तार से और भी इस राग की गहराई में लेके जाऊंगा तो आपको बताऊंगा कि वो मींड कैसे यूज होती है, कहाँ होती है, कितनी मात्रा में यूज होती है और भी क्या-क्या चीजें होती हैं। लेकिन मुख्य रूप से आप ये मान लीजिए कि इस राग में अलंकारों के प्रयोग की अगर बात करें तो मींड का प्रयोग होता है। अब आपके मन में यहाँ पर सवाल आ रहा होगा ये अलंकार क्या है। तो अलंकार का मतलब है हर वो चीज जिससे राग सुंदर बनता है। तो ये अलंकार कौन-कौन से हैं, जैसे खटका, मुर्की, मींड, गमक, कर्ण स्वर, आंदोलित स्वर आदि आदि। तो ये सारे क्या हैं, संगीत के ऑर्नामेंट्स यानी अलंकार। आइए अगले पॉइंट पे बढ़ते हैं और राग की सबसे प्रमुख स्वर संगति की बात करते हैं। तो इस राग में तीन प्रमुख स्वर संगतियां हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं, या मैं कह सकता हूं कि उन तीन स्वर संगतियों को जब एक ही रूप दे दिया जाए तो उसे आप पकड़ भी बोल सकते हैं, या अलग-अलग रूप में यदि उसको देखना चाहें तो इस तरह से देख सकते हैं। पहली स्वर संगति है ध सा रे म ग, दूसरी है सा रे नी और तीसरी है ध नी पा ध सा, जैसा कि आप पढ़ सकते हैं आपके पेज पे। और अंत में जो पॉइंट है जो हर बार डिस्कस करता हूं कि राग झिंझोटी की कॉपीराइट स्वर संगति। इससे पहले कि आगे बढ़ूं, यदि आप जानना चाहते हैं कि कॉपीराइट स्वर संगति क्या है तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया गया है जिसमें मैंने ऑलरेडी ये लेसन बनाया है, जिस पे मैंने विस्तार से चर्चा की है कि कॉपीराइट स्वर संगति क्या होती है। तो आप उस वीडियो को पहले देख लीजिए, फिर आपको ये बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा। लेकिन फिर भी इस राग के संदर्भ में कॉपीराइट स्वर संगति यहाँ पर जो है वो है ध सा रे म ग, क्योंकि ये एकमात्र ऐसी स्वर संगति है जो इस राग को एक बहुत ही विशेष रूप से जो है सब रागों से अलग कर देती है। इसीलिए इसको मैंने नाम दिया है कॉपीराइट स्वर संगति, यानी कि इस स्वर संगति को गा और बजा देने मात्र से फट से पूरा का पूरा राग झिंझोटी का जो दायरा है, जो एरिया है, वो स्पष्ट हो जाता है। यहाँ पे मैं एक चीज आपसे ये बात करना चाहूंगा कि राग झिंझोटी में, जैसा कि मैंने आपसे यहाँ कहा कि कॉपीराइट स्वर संगति में ध सा रे मा ग, कि ये कॉपीराइट स्वर संगति का क्या मतलब है। जी हाँ, कॉपीराइट स्वर संगति मतलब ऐसी स्वर संगति जो सिर्फ और सिर्फ उसी राग में यूज की जाती है। अब आपने देखिए थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया कि राग में जो अंग की हमने बात की, यानी राग में जो रागांग की हमने बात की, तो ये खमाज अंग का राग है। तो इसका मतलब ये हुआ कि राग खमाज और राग खमाज के अंतर्गत खमाज अंग जो बनता है राग खमाज से, उस खमाज अंग की भी स्वर संगतियां राग झिंझोटी में दिखाई देती हैं, जैसा कि मैंने ऊपर आपको बताया। पॉइंट नंबर पंद्रह आप पढ़ सकते हैं। पहली स्वर संगति नी ध प म ग और दूसरी रे नी ध प और तीसरी सा नी ध प म ग। ये तीन ऐसी स्वर संगतियां हैं जो राग झिंझोटी में भी यूज की जाती हैं, लेकिन झिंझोटी की अपनी नहीं है। कहां से उधार ली गई है? राग खमाज से, या मैं कह सकता हूं कि खमाज अंग से। तो खमाज अंग की ये स्वर संगतियां तो इसमें भी दिखाई दी, कॉपीराइट हक तो इन स्वर संगतियों पे राग खमाज का है, खमाज अंग का है, लेकिन झिंझोटी का अपना क्या है? झिंझोटी का अपना है ध सा रे म ग, इसीलिए इसको नाम दिया है कॉपीराइट स्वर संगति। उम्मीद करता हूं कि आज का ये लेसन आपको बहुत अच्छा लगा होगा और मुझे दीजिए इजाजत, मिलते हैं आपके साथ अगले लेसन में। तब तक के लिए देखते रहिए Speak Music और राग Jhinjhoti. Bye bye and have a musical time.